हेलो दोस्तों, आशा करता हूँ आप सब अच्छे होंगे। चलिए हम स्टार्ट करते हैं Azure AD. So first of all ये हमारा पहला वीडियो है Azure AD पे। तो हम फर्स्ट ऑफ ऑल समझते हैं कि Azure AD tenant क्या होते हैं और, अ, डिफ़ॉल्ट डायरेक्टरी क्या होती है, सब्सक्रिप्शंस क्या होते हैं। सो फर्स्ट ऑफ ऑल हम ये जानते हैं कि, अ, हम सब ये कैसे यूज़ करते हैं, ठीक है। तो जस्ट सपोज आपके पास क्या है, सबसे पहले आपके पास एक ईमेल एड्रेस होना चाहिए, ठीक है। मेरे पास एक ईमेल एड्रेस है, आ, मैं अपना ईमेल एड्रेस एक मिनट कॉपी कर लेता हूँ। तो ये मेरा मेल ईमेल एड्रेस है, मत रोको मुझे एट द रेट, आप देख सकते हैं मत रोको मुझे at the rate Outlook dot com. So ये मेरा ईमेल एड्रेस है, मत रोको मुझे at the rate Outlook dot com, ठीक है। ये ईमेल एड्रेस है। मैंने क्या किया, Azure का फ्री Subscription लिया है, ठीक है। आप भी Azure का फ्री Subscription ले सकते हैं। अगर आपको जानना हो तो मैं उसके लिए भी एक वीडियो बना दूँगा, ठीक है। जैसे ही आप Azure के फ्री Subscription से लॉगिन करेंगे पोर्टल पे, Azure पोर्टल पे, वैसे ही आपको एक पॉपअप आएगा, ये चौदह हजार पाँच सौ रुपये आपको क्रेडिट मिलेंगे, जो कि एक महीने के लिए वैलिड होते हैं। आप इन क्रेडिट पॉइंट्स को यूज कर सकते हो वीएम्स बनाने में, बट इनको आप पूरी सावधानी पूर्वक यूज करिए ताकि पूरे महीने चले ये पॉइंट्स और आप अच्छे से लर्निंग कर सकें, ठीक है। तो अब हम समझते हैं जैसे ही मैंने लॉगिन किया क्या होता है, ठीक है। तो आप मान लीजिए आपके पास ये अकाउंट है मत रोको मुझे डॉट कॉम, आप पोर्टल पे लॉगिन करते हैं तो एक डिफॉल्ट इंस्टेंस क्रिएट होता है, ठीक है। Active Directory का एक डिफॉल्ट इंस्टेंस क्रिएट होता है। जैसे ही आप पोर्टल पे लॉगिन करोगे तो एक Active Directory का डिफॉल्ट इंस्टेंस क्रिएट होता है। ये मान लीजिए मैं, अ, Active Directory का डिफॉल्ट इंस्टेंस है मेरा, ठीक है। अ, मैं इस पे लिख लेता हूँ default instance for Active Directory, ठीक है। और इस इंस्टेंस का नाम क्या है वो बहुत इंटरेस्टिंग है हमारे लिए जानना, ठीक है। अब ये हो गया हमारा डिफॉल्ट इंस्टेंस। अब इसका नाम क्या है, ठीक है। अब इसका नाम जानने के लिए आप यहाँ पे आइए, ठीक है। <coughs> डिफॉल्ट इंस्टेंस का नाम है हमारा प्राइमरी डोमेन, ठीक है। अब इस पे देखिए इसका नाम है मत रोको मुझे Outlook dot com at at the rate on Microsoft, sorry मत रोको मुझे Outlook dot on Microsoft dot com, ठीक है। अब हम इसको भी कॉपी करके वहीं पे डाल देते हैं, डिफॉल्ट डायरेक्टरी क्रिएट हो जाती है जैसे ही आप ठीक है, अब इसमें जो इंटरेस्टिंग चीज ये है कि इतना तो मेरा मेल आईडी था, ठीक है, उसमें से एट द रेट हटा दीजिए आप, ठीक है, इतना तो मेरा मेल आईडी था और इतना क्या है, इतना ये जो है माइक्रोसॉफ्ट की प्राइमरी डोमेन है, ठीक है। अगर आपके पास कोई भी ईमेल एड्रेस होगा तो on Microsoft dot com by default लिख के आ जाएगा, क्योंकि आप डिफॉल्ट इंस्टेंस यूज कर रहे हो, default Azure Active Directory instance use कर रहे हो, ऐसा इसलिए होता है। हम इसको कैसे कस्टम करते हैं, कैसे कस्टम डोमेन बनाते हैं, वो हम नेक्स्ट वीडियोस में समझेंगे, आने वाले वीडियोस में, ठीक है। तो अभी हम ये समझ लेते हैं, ये हमारा ऑन माइक्रोसॉफ्ट डॉट कॉम एक ग्लोबल, अ, डोमेन होगा, यहाँ पर उसके अंदर जाके ये आपका एक Active Directory इंस्टेंस बना है, ठीक है। इसको हम टेनेंट भी बोलते हैं, इसी को हम टेनेंट भी बोलते हैं, ठीक है, इसको हम टेनेंट भी बोलते हैं। टेनेंट यहाँ पे लिख लेते हैं हम, इसको हम टेनेंट भी बोलते हैं, जो कि Active Directory का इंस्टेंस होता है। हर टेनेंट का एक आईडी भी होता है, ठीक है, हर टेनेंट का एक आईडी होता है। आईडी आपको काम पड़ता है कभी भी, आ, मतलब आ, कुछ केसेस में आप इस टेनेंट के आईडी को यूज कर सकते हैं। आगे चल के वो भी हम सीखेंगे कैसे हम इस टेनेंट आईडी को यूज कर सकते हैं, ठीक है दोस्तों। और ये हो गया हमारा टेनेंट आईडी, ठीक है। अब क्या होता है इसके बाद, क्या होता है कि हम आ, <clears throat> जो मेरे पास लाइसेंस है वो फ्री लाइसेंस है Active Directory का, ठीक है। <clears throat> अब इसके अंदर हम क्या बना सकते हैं, Subscription बना सकते हैं। इसके अंदर हम सब्सक्रिप्शंस हमें मिलते हैं। अभी जैसे मुझे मिला है फ्री सब्सक्रिप्शंस मिला है। सब्सक्रिप्शंस फोर और फाइव टाइप्स के होते हैं, ठीक है। और ये हो गया हमारा सब्सक्रिप्शंस वन, ठीक है। ऐसे ही करके आप इसमें मल्टीपल सब्सक्रिप्शंस रख सकते हैं। अ, ये हो गया हमारा सेकंड सब्सक्रिप्शंस मान लेते हैं इधर, ठीक है। ये हमारा सेकंड सब्सक्रिप्शन अगर लेना चाहें तो सेकंड सब्सक्रिप्शंस भी हो सकता है यहाँ पे सब टू, ठीक है। ये हमारा हो गया थर्ड सब्सक्रिप्शंस, ठीक है। हम मल्टीपल सब्सक्रिप्शंस बना सकते हैं, नो लिमिट, ठीक है। तो अब क्या होता है, फिर उसके बाद क्वेश्चन आता है सब्सक्रिप्शंस के अंदर क्या होता है। दोस्तों सब्सक्रिप्शंस के अंदर हमारे क्या होते हैं, Resource ग्रुप हम बनाते हैं। तो ये आप याद रखना, सब्सक्रिप्शंस के अंदर हम पहले Resource ग्रुप बनाते हैं, ठीक है। मैं यहीं पे मेंशन कर दे रहा हूँ Resource ग्रुप, मैंने सब कुछ लिख लिया है नोटपैड में ताकि कॉपी करने में इजी रहता है। Resource ग्रुप, ठीक है, ये हो गया हमारा Resource ग्रुप, ठीक है। अब ये Resource ग्रुप हो गया हमारा, ठीक है। ऐसे ही हम Resource ग्रुप यहाँ पे भी बनाएंगे। इसको मैं कॉपी पेस्ट कर लेता हूँ, तो यहीं पे पेस्ट कर देता हूँ। ऐसे हम करके यहाँ पे भी Resource ग्रुप बनाएंगे, ठीक है। और अब Resource ग्रुप के अंदर हम क्या बनाते हैं, रिसोर्सेज बनाते हैं, ठीक है। अब इस Resource ग्रुप के अंदर हम रिसोर्सेज बनाएंगे, थोड़ा छोटा पड़ गया है। अब इसके अंदर हम बनाएंगे रिसोर्सेस, ठीक है। Resource ग्रुप के अंदर हमारे क्या होते हैं, रिसोर्सेस, ठीक है। ये मान लीजिए हमारा Resource ग्रुप है, इसके अंदर हम बनाएंगे रिसोर्सेस, ठीक है, इसके अंदर हमारे आ जाएँगे रिसोर्सेस। ठीक है, तो रिसोर्सेस क्या होते हैं वो भी हम समझेंगे, एक एक चीज को हम बारीकी से देखेंगे। रिसोर्सेस जनरली हमारे जैसे वीएम्स हो गई, ठीक है, आपको कुछ भी बनाना है, वीएम्स हो गई, स्टोरेज अकाउंट, स्टोरेज अकाउंट अलग चीज होती है, वीएम्स आपको बनाना है, ठीक है, लोड बैलेंसर बनाना है, ये सारी चीजें रिसोर्सेज में आती हैं। हार्ड ड्राइव बनानी है आपको, वो रिसोर्सेज में आती है। ठीक है, अब हम एक एक चीज को समझेंगे सबसे पहले। और अ, सबसे पहले मैंने आपको Active Directory का डिफॉल्ट दिखाई दिया है, डिफॉल्ट पेज ये होता है हमारा। ठीक है, जैसे ही आप लॉगिन करेंगे आप सर्च भी कर सकते हैं Azure Active Directory, तो आप ये पेज ओपन होगा। ठीक है, अब हम देखते हैं सब्सक्रिप्शंस। ठीक है, ये आया, ये सब्सक्रिप्शंस हम देख रहे हैं, ये देखिए मुझे फ्री ट्रायल सब्सक्रिप्शंस मिला है। आप इसे क्लिक करेंगे, ठीक है, तो सब्सक्रिप्शंस की एक आईडी भी होती है, तो हम उसको भी कॉपी कर सकते हैं। और इसको जो असाइन है ये डिफॉल्ट डायरेक्टरी में असाइन है, आप यहाँ से भी देख सकते हैं ये सब्सक्रिप्शंस जो असाइन है वो डिफॉल्ट डायरेक्टरी में असाइन है। ठीक है, तो हम इसको सब्सक्रिप्शन आईडी अगर आप यहाँ पे नोट करना चाहते हैं तो यहाँ पे भी डाल सकते हैं, वैसे जरूरत नहीं है इसकी, बट चलिए डाल देते हैं सब्सक्रिप्शंस आईडी। ठीक है, ये हो गया हमारा सब्सक्रिप्शंस आईडी। ओके, अब क्या होता है दोस्तों कि जस्ट सपोज इस एक डिफॉल्ट डायरेक्टरी में हम मल्टीपल सब्सक्रिप्शंस ऐड कर सकते हैं, ये तो आपने जान लिया। आप कैसे ऐड करेंगे, यहाँ पे क्लिक करके ये सब्सक्रिप्शंस वाले पेज पे यहाँ पे सब्सक्रिप्शन सर्च करेंगे। ठीक है, आप एस यू बी लिखेंगे, सब्सक्रिप्शंस आ जाएगा, आप इसको ओपन करेंगे और ऐड सब्सक्रिप्शंस। ठीक है, तो ये आपकी एलिजिबिलिटी चेक करेगा। उसके बाद आप देखिए तीन ऑप्शंस आ रहे हैं यहाँ पर, एक फ्री ट्रायल जो मैं पहले से ही यूज कर रहा हूँ, दूसरा क्या है एस पे एज you go, ठीक है, ये पेड वर्जन है, और for Azure student, Azure for student. ठीक है, तो अभी ये तीनों मेरे ऊपर वैलिड नहीं हो क्योंकि मैं मुझे Azure, Azure फॉर स्टूडेंट के लिए आपके पास कुछ डिटेल्स होनी चाहिए, कॉलेज का कॉलेज का आईडी कार्ड, एक्स्ट्रा एक्स्ट्रा। सो यहाँ पर आप सब्सक्रिप्शंस ऐड कर सकते हैं। ठीक है, और अब हम देखते हैं कि हम क्या सब्सक्रिप्शंस माइग्रेट कर सकते हैं from one directory to another directory, और हम कोई नई डायरेक्टरी भी क्रिएट कर सकते हैं। ठीक है, इस चीज को भी हम समझते हैं। ठीक है, तो अब हम इस चीज को समझते हैं, सब्सक्रिप्शंस नई डायरेक्टरी हम बना सकते हैं या नहीं बना सकते हैं। ठीक है दोस्तों, तो अब हम ओपन करते हैं Azure Active Directory कंसोल।
यहाँ पर आएँगे मैनेज टेनेंट, ठीक है, यहाँ पे आएँगे क्रिएट न्यू टेनेंट। यहाँ पर आपको क्या चाहिए, अभी हम इस वाले पॉइंट को समझते हैं, Azure Active Directory, ठीक है। इस पे नेक्स्ट क्लिक करते हैं। यहाँ पर आप डालेंगे domain name X Y Z, मैं एक्स वाई जेड ले लेता हूँ और यहाँ पर डालेंगे एक्स वाई जेड, ठीक है, डॉट कॉम। बट ये आपका जो ना X Y Z dot com unique होना चाहिए। तो ये देखिए आप, ये ऑलरेडी, अ, यूज है ये डोमेन, तो हम इसमें zero zero seven eight nine something कुछ भी ऐड कर सकते हैं, तब देखते हैं, ठीक है। ये देखिए ये ऑलरेडी यूज दिखा रहा है। अब इसमें zero zero seven eight nine add कर देते हैं, ठीक है। अब हम इस डोमेन को ले सकते हैं, आप रीजन कुछ भी दे सकते हैं, इंडिया देना हो आप इंडिया दे सकते हैं, ठीक है। उसके बाद हम नेक्स्ट क्लिक करते हैं और ये हो गया हमारा क्रिएट, ठीक है। और हम यहाँ पर M M W B V N V, ठीक है, आप यहाँ पे देख सकते हैं tenant creation in progress, this will take a few minute, ठीक है। तो यहाँ पे क्या हुआ है कि, अ, मैं आपको फिर से डायग्राम में ले चलता हूँ। डायग्राम को मुझे थोड़ा सा छोटा करना पड़ेगा, तो, अ, उसके लिए मैं क्या करता हूँ, मैं इसको यहाँ से कट कर देता हूँ, ठीक है, वो आपके लिए इजी रहेगा समझाना। ये एक Active Directory का हमारा इंस्टेंस था, ठीक है, ये हो गया हमारा Default Directory. और जो ये वाला पोर्शन है, ये मान लीजिए हमारी दूसरी डायरेक्टरी मैंने बनाई है डिफॉल्ट, सॉरी, यहाँ पर हम दूसरी डायरेक्टरी बना रहे हैं, ठीक है। ये हमारी दूसरी डायरेक्टरी है जिसका नाम मैंने, अ, रख दिया है, ये हमारी डायरेक्टरी दूसरी हो गई। कॉपी पेस्ट कर लेता हूँ, वो ज़्यादा इजी रहेगा, ठीक है। ये हमारी दूसरी डायरेक्टरी हो गई जिसका नाम है हमारा एक्स वाई जेड, ठीक है। इसको मैं ब्लैक कर देता हूँ और इसका नाम है हमारा एक्स वाई जेड, ठीक है, zero seven I think something, या ये नाम मैं कॉपी पेस्ट कर लेता हूँ। यहाँ पर आप देखिए ये टेनेंट हमारा सक्सेसफुली क्रिएट हो गया। अब मैं इसको कैंसिल कर देता हूँ और अपने पहले इसको समझ लेते हैं। X Y Z zero seven, X Y Z zero seven dot com, ठीक है, ये हमारा Default Directory, सॉरी नई डायरेक्टरी बन गया है ऑन माइक्रोसॉफ्ट डॉट कॉम। ठीक है, ये हमारा नई डायरेक्टरी बन गया है। अब इसका भी एक टेनेंट आईडी होगा, ठीक है, वो भी हम देख लेते हैं इसका टेनेंट आईडी। ठीक है, आप यहाँ पे जाएंगे, अभी मुझे इसको रिफ्रेश करना पड़ेगा। जैसे ही आप रिफ्रेश करेंगे ये देखिए X Y Z dot com आ गया। आप इस पे स्विच पे क्लिक करेंगे, ठीक है, मैं आपको फिर से बता दूंगा कैसे जाना है। डिफॉल्ट, अ, अभी जो करंट डायरेक्टरी हमारी यूज है, यहाँ पे आप ये जो सेटिंग का ऑप्शन आता है इस पे क्लिक करेंगे तो आपको ये पेज आएगा। जिस पे भी आपको जाना है उस पे आपको सिर्फ स्विच करना है, स्विच पे क्लिक करना है, आप उस डायरेक्टरी में चले जाएंगे। अभी कौन सी डायरेक्टरी में हूँ मैं, एक्स वाई जेड डायरेक्टरी में हूँ। तो अब मुझे यहाँ पर Active Directory क्लिक करना पड़ेगा, Azure Active Directory. ठीक है, आप इसको ओपन करेंगे तो यहाँ पे देखेंगे इसका जो टेनेंट आईडी है वो डिफरेंट होगा। ठीक है, प्राइमरी डोमेन भी डिफरेंट है और टेनेंट आईडी भी डिफरेंट है। तो यहाँ पर मैं टेनेंट आईडी को भी पेस्ट कर देता हूँ। ठीक है, ये इसका टेनेंट आईडी आप देख रहे हैं ना, डिफरेंट है। तो ये हमारा हो गया इसका टेनेंट आईडी। तो, अ, अब हमें क्या करना है, अब हमें जो हमारा Subscription था, फ्री Subscription था, वो इस वाली Default डोमेन में था। इस वाली डोमेन में हम पहले चेक करते हैं इसमें कोई Subscription है या नहीं है। तो उसके लिए आपको फिर से पोर्टल पे आना पड़ेगा और यहाँ पर टाइप करिए Subscription. ठीक है, यहाँ पर आप Subscription टाइप करेंगे तो आप देख सकते हैं यहाँ पे कोई Subscription नहीं है। ठीक है, यहाँ पर कोई Subscription नहीं है। अगर आप ऐड करना चाहते हैं Subscription तो वो ऐड कर सकते हैं। उसके ऑप्शंस भी आपको मिल जाएंगे। जैसे हमने Default Directory में देखा था तीन ऑप्शंस आ रहे थे, वैसे यहाँ पर भी आपको ऑप्शंस आएंगे। ठीक है, तो अब हम क्या करते हैं कि, अ, ये हमारा टेनेंट हो गया, ये Default Directory हो गया। अब हमें जो हमारा ये वाला Subscription था, ये वाला, ये हमारा फ्री Subscription था, करेक्ट, फ्री वाला था। अब हम इस फ्री वाले Subscriptions को यहां से इस वाली एक्स वाई जेड डायरेक्टरी में माइग्रेट करते हैं। ठीक है, इस वाले को हम यहां से उठा के यहां माइग्रेट कर सकते हैं। ठीक है, इसको भी हम करके देख लेते हैं कि कैसे करते हैं। मैं आपको बताऊंगा ऐसा क्यों करते हैं, उसका भी एक रीजन बताऊंगा। ठीक है, तो सबसे पहले हम क्या करते हैं, सब्सक्रिप्शंस पे जाते हैं। पहले हमें Default Directory पे जाना पड़ेगा क्योंकि वहाँ पे Subscription है, ठीक है। आप स्विच पे क्लिक करेंगे और आप आ गए हैं Default Directory पे, ठीक है। ये देखिए, आप जैसे Default Directory पे आए, एक पॉपअप आ गया कि आप फ्री Subscription आपका इतने रुपए हैं उसमें। अब आप आ, क्लिक करिए सब्सक्रिप्शंस पे। सब्सक्रिप्शंस पे जैसे ही पहुँचेंगे आप तो यहाँ पर आप क्लिक करेंगे फ्री सब्सक्रिप्शंस पे, एक ऑप्शन आएगा चेंज डायरेक्टरी का, यहाँ पे आ गया चेंज डायरेक्टरी, ठीक है। चेंज डायरेक्टरी का ऑप्शन जैसे ही आया, आप यहाँ पर एक्स वाई जेड पे क्लिक कर सकते हैं और इसको आप कंफर्म कर दीजिए और चेंज डायरेक्टरी, ठीक है। तो ये थोड़ा सा टाइम लेगा, बैकग्राउंड में ये प्रोसेस कर रहा होगा चेंज करने के लिए, थोड़ा सा टाइम लेता है। आप इसको रिफ्रेश कर सकते हैं फिर से इस पेज को। और अब हम स्विच करते हैं एक्स वाई जेड डायरेक्टरी पे, देखते हैं वहाँ पे क्या होता है। X Y Z directory, no access for me, X Y Z directory. अभी थोड़ा सा वेट करना पड़ेगा क्योंकि अ, अभी प्रोसेस चल रहा होगा, तो जब तक हम Default Directory पे आ जाते हैं, ठीक है। मैं आपको एक चीज़ और दिखा देता हूँ, वो बैकग्राउंड में प्रोसेस चलता है, थोड़ा सा टाइम लगता है कि यहाँ पर जो हमारा यूज़र है वो वन एक यूज़र बना हुआ है, ठीक है। जिस नाम से मैंने अकाउंट ओपन किया था, जिस नाम से इस अकाउंट को रजिस्टर्ड किया था हॉटमेल पे, उस उसका डिफ़ॉल्ट अकाउंट बन जाता है यहाँ पर, ठीक है। अभी अ, फिर से मैं देख लेता हूँ Subscription, ठीक है, अभी भी यहीं पे है हमारे Subscription. सो ये थोड़ा सा टाइम ले लेता है कभी कभार। फिर से मैं इसको चेंज ट्राई करता हूँ करने के लिए। Can not fail, please try again later, ठीक है। ये थोड़ा सा टाइम ले लेता है, हम इसको एक बार और रिफ्रेश कर देते हैं, मे बी हो सकता है ये हो गया हो। या फिर से स्विच टू करते हैं। ओके, तो मैं इस वीडियो को थोड़ी देर के लिए स्टॉप करता हूँ ताकि जो है स्टॉप करने के बाद जब ये एक्टिविटी कंप्लीट हो जाएगी वहीं से हम स्टार्ट करेंगे, ठीक है। एक बार मैं फिर से रिफ्रेश कर देता हूँ, कुछ दिखने तो लगा है। यस, देखिए दोस्तों, अभी हम क्या है, हम कौन सी डायरेक्टरी में हैं, एक्स वाई जेड डायरेक्टरी में, ठीक है। तो एक्स वाई जेड डायरेक्टरी में आप Active Directory ओपन करेंगे, Active Directory ओपन करेंगे, देखिए Active Directory ओपन करने के बाद आप सब्सक्रिप्शंस भी सर्च कर सकते हैं। यहाँ पे देखिए ये सब्सक्रिप्शन आ गया हमारा, ठीक है, करेक्ट। अभी क्या है, सब्सक्रिप्शन किसके पास है, एक्स वाई जेड डोमेन के पास है। ये देखिए एक्स वाई जेड डोमेन लिखा हुआ है, अभी सब्सक्रिप्शन हमारा एक्स वाई जेड डोमेन के पास है। ये देखिए आप एक्स वाई जेड डोमेन के पास सब्सक्रिप्शन आ गया, ठीक है। अब उसके बाद ये इसके पास आ गया, तो इसका मतलब क्या हुआ, इसका मतलब क्या हुआ कि जो है आपका जो सब्सक्रिप्शंस था, ये मान लीजिए आपका सब्सक्रिप्शन था, ठीक है, और ये सब्सक्रिप्शन पूरा का पूरा उठ के यहाँ पे चला गया। तो इसका मतलब ये हुआ कि जितने भी रिसोर्सेस आपने इसके अंदर बनाए थे वो सारे के सारे रिसोर्सेस, सारे के सारे रिसोर्सेस यहाँ पर आ गए, ठीक है। इवन आपका जो Active Directory का भी, ठीक है, ये देखिए आप, ये रिसोर्सेस आ गए। अब हम देखते हैं अपने पुराने Active Directory के यूजर्स भी आ गया इधर। अगर हम जाते हैं डिफॉल्ट में, ठीक है, अब डिफॉल्ट में हमें क्या दिखेगा, कोई भी हमें डिफॉल्ट में आप जैसे ही पहुँचे तो अभी आपको क्या हो रहा है, इसको एक बार रिफ्रेश कर देता हूँ, थोड़ा सा ये टाइम लेता है। हाँ ये देखिए अब डिफॉल्ट में क्या हो रहा है कि अब मुझे नो एक्सेस का एरर आने लगा है। तो फिर से मैं, क्योंकि अब यहाँ पे कोई सब्सक्रिप्शन बचा नहीं है, अगर मैं Active Directory का इंस्टेंस खोलता हूँ तो Active Directory के इंस्टेंस में मुझे एक यूजर मिलेगा, ठीक है। अगर मैं यहाँ पे एक नया यूजर बनाता हूँ, जस्ट सपोज ये मेरी डिफॉल्ट डायरेक्टरी है, मैं इस पे एक नया यूजर बनाता हूँ, ठीक है, और ये आ रहा है डिफॉल्ट डोमेन नेम मेरा आ रहा है, और यहाँ पे टेक और जनरेट पासवर्ड, और ये मैं क्लिक पे क्रिएट कर दिया, ठीक है। थोड़ी देर में यूजर बन जाएगा। ये अभी हमने डिफॉल्ट में बनाया, ठीक है। अब हम देखते हैं कि जो है यही सेम यूजर हमारा वहाँ रिफ्लेक्ट होता है या नहीं होता है, ठीक है। तो मैं स्विच कर लेता हूँ एक्स वाई जेड डोमेन पे। एक्स वाई जेड डोमेन पे जाके देखेंगे ये यूजर हमें शो होता है या नहीं होता है।
ठीक है, तो एक्स वाई जेड डोमेन पे आ गए हम। तो ये यूजर हमें यहाँ पे नहीं शो कर रहा है, मीन्स जो हमने Subscription उठाया था, ठीक है, हमारा जो यूजर टेक बना हुआ है वो इस डायरेक्टरी में बना हुआ है। ठीक है, एक हमने यूजर यहाँ पे बनाया इस वाली डायरेक्टरी में, ठीक है, और जो हमने ये टेक वाला यूजर है वो इस डायरेक्टरी में बना हुआ है, और जो हमने मूव किया है यहाँ पे Subscription मूव किया है। Subscription में मैंने क्या बोला था आपको, Resource होते हैं, Resource ग्रुप होते हैं, वो सारे के सारे यहाँ पे मूव हो गए हैं। ठीक है, बट यूजर आपका मूव नहीं हुआ, मतलब अगर आप डिफॉल्ट डायरेक्टरी में कोई यूजर बनाते हैं तो वो वहीं रहेगा, ये यहाँ पे मूव नहीं होगा। आशा करता हूँ ये आपको समझ में आ गया होगा। अगर आपकी ठीक है दोस्तों, अब हम क्या करते हैं, अब हम एक यूजर बनाते हैं इस वाले डिफॉल्ट डायरेक्ट, सॉरी इस वाली डायरेक्टरी में एक्स वाई जेड में एक यूजर बनाते हैं, यूजर वन। ठीक है, एक क्या दो यूजर वन बना लेते हैं, दो यूजर्स बना लेते हैं, और फिर उसके बाद हम इस डायरेक्टरी के सब्सक्रिप्शंस को यहाँ से वापस मूव करेंगे डिफॉल्ट में। ठीक है, तो अब हम देखते हैं फिर क्या होता है, और साथ में हम इसमें एक Resource भी बना लेते हैं। ठीक है, यहाँ पर जाके एक Resource ग्रुप बनाते हैं और उस Resource ग्रुप को भी हम मूव करेंगे। ठीक है, सबसे पहले हम यूजर्स बनाते हैं चल के। ठीक है, यूजर्स पे हम गए और हमें बनाना है यूजर वन एंड यूजर टू। आप इसमें बल्क यूजर भी बना सकते हो। ठीक है, और उसका भी सिंपल प्रोसेस है यूजर बनाने का, बल्क यूजर बनाने का, उस पर भी हम डिस्कस करेंगे आगे चल के। तो हमने यूजर वन बना लिया, अब यूजर टू भी बना लेते हैं। ठीक है, ये यूजर टू बन गया। ये देखिए एक्स वाई जेड डोमेन लिख के आ रहा है यहाँ पर। ठीक है, तो यूजर टू भी बना लिया हमने, यूजर टू हमारा रेडी हो गया। और ठीक है, आप इसको रिफ्रेश कर दीजिए तो ये यूजर वन आ गया और यूजर टू भी आ जाएगा थोड़ी देर में। तब तक हम चलते हैं Resource ग्रुप पे। ठीक है, आप जैसे ही यहाँ पे Resource लिखोगे तो आपको ऑप्शन आ जाएगा Resource ग्रुप। ठीक है, ये हम यहाँ पे Resource ग्रुप बना लेते हैं, X Y Z dot com का बना लेते हैं Resource ग्रुप। यहाँ पे आप देखिए, यहाँ पे अगर आपको सब्सक्रिप्शंस लिख के आ गया है कौन सा, अगर आपके पास मल्टीपल सब्सक्रिप्शंस होंगे तो यहाँ पे मल्टीपल सब्सक्रिप्शंस के ऑप्शन आ जाएंगे, बट अभी मेरे पास सिर्फ फ्री ट्रायल सब्सक्रिप्शंस है तो वो फ्री ट्रायल लिख के आ रहा है एक्स वाई जेड। ठीक है, Resource आर जी वन कर देते हैं हम इसको, और हम इसको किसी भी लोकेशन में बना सकते हैं। हम इंडिया में रहते हैं तो इंडिया का ही बनाते हैं। ठीक है, सेंट्रल इंडिया कर देते हैं इसको, और नेक्स्ट आप टैग भी डाल सकते हैं इस पे। ठीक है, टैग थोड़ा सा इजी रहता है अगर आपको बिलिंग की इंफॉर्मेशन चाहिए या आपको एक साथ ट्रैक करने कितने Resource ग्रुप आईटी डिपार्टमेंट के बने हुए हैं। तो ये हमने Resource ग्रुप बना दिया है X Y Z R G one. ठीक है, इसको हम अपने इस पिक्चर पे लाके एक बार मेंशन भी कर देते हैं। अभी क्या है, हमारा Resource ग्रुप का नाम है ये X Y Z dot com, sorry resource group का नाम है हमारा, यहाँ पे हम इसको पेस्ट कर देते हैं, ठीक है। ये हमारा Resource ग्रुप हो गया <coughs> और <clears throat> Resource ग्रुप हो गया। और हमने क्या किया, दो यूजर्स भी बनाए हैं यहाँ पर, ठीक है। यूजर्स को भी हम कॉपी पेस्ट कर लेते हैं ऊपर यहाँ पर, सॉरी ये यूजर्स हमने यहाँ पे बना दिए हैं, इसको हम उठा के यहाँ पे डाल देते हैं। अब हम क्या करने जा रहे हैं, हम जो है फिर से इस सब्सक्रिप्शंस को यहाँ से उठा के यहाँ पे फिर से मूव करने जा रहे हैं, ठीक है। यहाँ पर उठा के फिर से हम इसको यहाँ पे मूव करने जा रहे हैं, ठीक है। तो उसके लिए क्या करना पड़ेगा, आप सबको अब आइडिया लग गया हो गया। तो हम सब्सक्रिप्शंस पे जाएँगे। सबसे पहले सब्सक्रिप्शंस पे फ्री ट्रायल वाला सब्सक्रिप्शन हम उठा के उस तरफ मूव करने वाले हैं। तो जैसे ही ये सब्सक्रिप्शन ओपन हो जाएगा, चेंज डायरेक्टरी पे क्लिक करेंगे, ठीक है। चेंज डायरेक्टरी पे क्लिक करेंगे, यहाँ पर हम सिलेक्ट कर देते हैं और डिफ़ॉल्ट, और इसको चेंज पे क्लिक कर देते हैं। जैसा कि लास्ट वीडियो में हमने देखा था, ये थोड़ा सा टाइम लेता है, तो आपको वेट करना पड़ेगा, ठीक है। आप यहाँ पे free trial was move to default directory but it may take some time to change reflect, ठीक है। अप्रॉक्सीमेटली टेन मिनट्स बोलना है, तो हम इसको, बट ये टेन मिनट्स लेगा नहीं क्योंकि हमारे पास कुछ इतना है नहीं अभी सब्सक्रिप्शंस में हमने बनाया नहीं है कुछ, ताकि आप देखिए यहाँ से ये गायब हो चुका है। <coughs> अब हम सॉरी अब हम इसको डिफ़ॉल्ट डायरेक्टरी पे स्विच कर लेते हैं। डिफ़ॉल्ट डायरेक्टरी पे हमने स्विच किया तो यहाँ पे आ गया फ्री ट्रायल, ठीक है। दैट्स ग्रेट, मतलब ये बहुत जल्दी ही मूव हो गया। तो अब हमारे लिए अच्छा है कि हम सबसे पहले Active Directory ओपन, एक बार इसको रिफ्रेश कर लेते हैं, ठीक है। ये फ्री सब्सक्रिप्शन आ गया हमारा। अब हम क्या करते हैं, सबसे पहले Resource ग्रुप ओपन करते हैं। Resource ग्रुप ओपन करेंगे आपको, ठीक है। तो यहाँ पे कुछ भी नहीं दिख रहा है, इसको हम रिफ्रेश कर लेते हैं। Resource ग्रुप के लिए भी हमें थोड़ा सा वेट करना पड़ेगा क्योंकि क्या होता है, रिसोर्सेस मूव होने में थोड़ा सा टाइम लग जाता है। सब्सक्रिप्शन तो ऐड हो गया बट अभी Resource ग्रुप नहीं आया यहाँ पे, ठीक है। तो हमें थोड़ा सा वेट करना पड़ेगा। फिर से हम इसको रिफ्रेश कर लेते हैं, ठीक है। यूजर्स पे हम देख लेते हैं, यूजर्स हमारा राम और टेक यहीं पे है, तो यूजर्स कोई भी नहीं आया। हमें सिर्फ वेट है Resource ग्रुप की, ठीक है। अगर एक बार Resource आ जाता है तो हमारा एक्सपेरिमेंट कंप्लीट हो जाएगा।
हमारी लैब कंप्लीट हो जाएगी। इसको मैं फिर से एक्स वाई स्विच करता हूँ और यहाँ पे देखता हूँ कि यहाँ, यहाँ पे को-, कोई सब Resource ग्रुप नहीं बचा है, ना ही यूज़र पे एक बार चेक कर लेता हूँ एक्स वाई जेड के। यूज़र हमारे तीन के तीन वही हैं, ठीक है। बट हमारा जो स-, अ, Resource ग्रुप है वो, अ, बीच में कहीं है, मतलब इस डायरेक्टरी और उस डायरेक्टरी के बीच में नेटवर्क में, तो वो थोड़ा सा टाइम ले रहा है आने में, ठीक है। तो इसको एक बार और रिफ्रेश कर लेते हैं। अब हम डिफ़ॉल्ट डायरेक्टरी में हैं, यूजर्स देख लेते हैं। तो यूजर्स हमारे पास दो ही हैं, ठीक है, जो डिफ़ॉल्ट डायरेक्टरी के यूजर्स थे। अब हम इसको एक बार रिफ्रेश कर लेते हैं, फिर से Resource ग्रुप पे क्लिक करते हैं। अभी तक Resource ग्रुप नहीं आया, तो ये थोड़ा सा टाइम ले लेता है। अगर ज़्यादा टाइम लेता है तो मैं ये देखिए आ गया, आ गया, आ गया दोस्तों। तो ये हो गया हमारा Resource ग्रुप वन। यहाँ से सीधा उठ के आप देख सकते हो, यहाँ से उठ के ये सीधा आ गया। हमने सेंट्रल इंडिया में बनाया था Resource ग्रुप, अभी भी अंदर की चीज़ें नहीं आई हैं तो थोड़ा सा टाइम लेता है ये, बट हाँ आप ये देख सकते हो Resource ग्रुप यहाँ से यहाँ आ गया। बट, अ, आपको, अ, आई थिंक क्लियर हो गया होगा। अगर ये Resource ग्रुप में मान लीजिए आप बहुत सारे रिसोर्सेज बना देते हैं तो ये उतना ही टाइम लेगा यहाँ से वहाँ मूव होने में, ठीक है। तो ये, अ, अब मैं डायग्राम के द्वारा समझते हैं। अब क्या हुआ कि आपका ये जो Resource ग्रुप आपने बनाया था फ्री वाला, ये उठ के यहाँ पे फिर से आ गया, ठीक है। अब इसको थोड़ा सा पिक्चर को हम अच्छी कर देते हैं ताकि <laughs> देखने में अच्छी लगे, तो हम इसको ऐसे क्लीन कर देते हैं ये, ठीक है। आपके जो यूजर्स थे वो यहीं, यहीं के यहीं रह गए, ठीक है। ये वाले जो हमारे यूजर वन थे, यूजर टू थे, वो यहीं रहे, और टेक वाला यहीं पे था जो पहले हमने बनाया था, और Resource आपका, Resource ग्रुप आपका यहाँ से वहाँ मूव हुआ क्योंकि हमने सब्सक्रिप्शंस मूव किए थे। एक बार आप फिर से देख लेते हैं रिफ्रेश करके, अब टाइम ज़्यादा हो गया तो आप देख सकते हैं। ये देखिए अब Resource ग्रुप हमारा यहाँ पे आ गया। अभी भी ये अंदर की चीज़ें नहीं दिखा रहा है क्योंकि परमिशंस ट्रांसफर नहीं हुई होंगी। तो अब हम समझते हैं, अ, आ, अब हम फिर से एक बार स्विच कर लेते हैं, फिर से एक बार देख लेते हैं कि डिफ़ॉल्ट डायरेक्टरी ये एक्स वाई जेड पे मैंने स्विच किया, ठीक है। अब एक्स वाई जेड पे मैंने स्विच किया और यहाँ पे सर्च किया Resource ग्रुप। अभी तो यहाँ पे मेरे पास Subscription ही नहीं है एक्स वाई जेड में, क्योंकि आप इस पेज पे देख सकते हो वो मुझसे कह रहा है फ्री ट्रायल सब्सक्रिप्शंस लेना चाहते हो या Azure AD। Azure AD क्या होता है, बाय डिफॉल्ट, अ, ट्वेल्व मंथ के लिए फ्री होती है, ठीक है। अगर आपने Azure AD का इंस्टेंस बना दिया तो आप उस पर यूज कर सकते हो, आप यूजर अकाउंट बना सकते हो, ठीक है। तो उसमें इतनी प्रॉब्लम नहीं है। अब देखिए ये सारे users already X Y Z domain में हैं, ये मूव नहीं हुए हैं। और हम साथ में चलते हैं अब डिफ़ॉल्ट डायरेक्टरी में। डिफ़ॉल्ट डायरेक्टरी में आप आएंगे।
तो ये Resource ग्रुप हो गया हमारा। और एक बार हम Default Directory की Active Directory भी चेक कर लेते हैं, Azure Active Directory। तो यहाँ पे दो यूजर्स हैं हमारे, ठीक है, सारी चीज़ें आप देख लीजिए वही है। और अब एक बार Resource ग्रुप को भी सिलेक्ट कर लेते हैं। Resource ग्रुप भी अभी, अभी भी नहीं आया, बट होपफुली आप अंडरस्टैंड होंगे कि हमारा ये हमने बनाया था एक्स वाई जेड डोमेन में और माइग्रेट होके ये यहाँ पे आ गया, ठीक है। तो आशा करता हूँ आपको ये, अ, लर्निंग अच्छी हुई होगी। अगर आपको अच्छा लगे तो हमारे वीडियो को जरूर सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें।